जिस तरह काशीराम को तमाम पब्लिक से बंद कर दिया गया था, आने वाले टाइम में माननीय मायावती को भी तमाम पब्लिक से काट के रख दिया जाएगा। और उसका उदाहरण है आज कितनी मीटिंग में बाहर निकलती है, क्योंकि मैं उनके साथ में था, माननीय मायावती के साथ में दिल नई दिल्ली में जब माननीय काशीराम ने चुनाव लड़ा था तो मैं माननीय मायावती जी के साथ में था प्रचार में।
जो सबका साथ, सबका विकास, सबका साथ, सबका विश्वास के साथ जो सरकार काम कर रही है, उसमें कहीं भी जान नज़र नहीं आती, कहीं भी छोटी जाति वालों के साथ न्याय होता दिख नहीं रहा है।
आज उसके सारे चैनल है उस बाबा को बूझो जिसके बोलने की तमीज़ नहीं, बोलने का अक्ल नहीं, और ठटरी का शब्द क्या होता है कि किसी को जान से मार के फूंक देंगे, ये ठटरी का शब्द है। आपको मैं बता दूंगा, इस ठटरी कहने में कुशवाहा समाज की एक हमारी पत्रकार महिला, उस पर केस लग गया।
छः महीने के अंदर उत्तर प्रदेश में सात हत्याएं हुई हैं और ब्रजेश पाठक जी जो कि अच्छे पद पर उप मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने समाज के लोगों को गाली दी। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री।
जब जब ये मूल निवासी आगे बढ़ने की कोशिश करे तब तब इनके एक जिसे कहते हैं चलाक और जिसे आप ये कहते हैं धुत लोग इन पार्टियों के अंदर आए और उन्होंने इन पार्टियों पे ही कब्जा कर लिया और हमें जहाँ थे गुलाम, जिसका उदाहरण मैं कह देना नहीं चाहता।
साथियों नमस्कार, मैं हूं मनोज अंतानी और आप देख रहे हैं Samta Awaaz TV. मैं हूं अपने सहयोगी नरेश वर्मा के साथ आज गाजियाबाद में, जहां पर सैन समाज के हमारे जो प्रतिनिधिमंडल है यहां पर बैठा है। किन मुद्दों को लेकर बैठे हैं, क्या मामला है, जिस मामले को लेकर बैठे हो कोई छोटा मोटा मामला नहीं है। सैन समाज को गालियां दी गई हैं, सैन समाज के बारे में अपशब्द कहा गया है, उसी का रोष प्रदर्शन करने के लिए सैन समाज के लोग आज यहाँ पहुंचे हैं। जानते हैं इन्हीं से क्या है पूरा मामला। और जिसे बाबू जी परिचय दीजिए और बताइए क्या है पूरा मामला।
मैं Satish Kumar Sain, all India Mahapadmananda community educated association का राष्ट्रीय संगठन सचिव हूँ। आज हम प्रदेश में जो हत्याएं हो रही हैं, जो दुर्घटनाएं हो रही हैं, उनके विषय पर और जो ऊंची जाति के लोग हैं, छोटी जाति के लोगों को अब शब्दों द्वारा अपमानित करते रहते हैं, उसके विषय पर आज धरना प्रदर्शन दिया जा रहा है।
समाज में जाति व्यवस्था जब तक रहेगी ये उत्पीड़न जारी रहेगा। हम इसके खिलाफ आवाज़ उठाते रहे हैं और आवाज़ उठाते रहेंगे, क्योंकि आज भारत में जो सबका साथ, सबका विकास, सबका साथ, सबका विश्वास के साथ जो सरकार काम कर रही है, उसमें कहीं भी जान नज़र नहीं आती, कहीं भी छोटी जाति वालों के साथ न्याय होता दिख नहीं रहा है। छः महीने के अंदर उत्तर प्रदेश में सात हत्याएँ हुई हैं और ब्रजेश पाठक जी जो कि अच्छे पद पर उप मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने समाज के लोगों को गाली दी। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री नौवा जी, और पंडोखर सरकार ने बार बार नौवा कहकर उसे अपमानित किया, मुर्गा बनाया, उसको थप्पड़ मारे।
क्या वक्तव्य क्या वक्तव्य था उनका? अच्छा। जी जी, वीडियो वायरल हुई थी।
जी, वीडियो वायरल हुई है उसके खिलाफ, क्योंकि जो ऊंची जाति के लोग हैं वो अपनी किताबों के द्वारा ऊंचे बने हुए हैं और समाज को नीचा दिखाने का काम कर रहे हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ सरकार से कि बहुत हो गया, अब बहुत हो गया, बंद करो अत्याचार, नहीं तो मिट जाएंगे। मैं मोदी से कहना चाहता हूँ, अमित शाह जी से कहना चाहता हूँ, उनकी टीम से कहना चाहता हूँ कि भारत में अगर बनाना है तो सबको पंडित बना दीजिए, राड़ा ही खत्म हो जाएगा। किसी भी कार्यालय में अगर एक उच्च अधिकारी रहेगा तो चपरासी भी पंडित ही रहेगा, इससे राड़ा कट जाएगा और तुम्हारे राज करने का धंधा भी खुल जाएगा। तो इसलिए साथियों, मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। जय हिंद, जय भारत।
जैसे जैसे बाबा साहब के लिखे संविधान और उनके साहित्य को पढ़ रहा है बहुजन तो आगे बढ़ रहा है बहुजन, अपने दिमाग की बत्तियों को जला रहा है बहुजन। क्या लगता है वर्तमान में जो सरकारें हैं या इससे पूर्व की जो सरकारें रहीं, बहुजन समाज को, मूल निवासी समाज को क्या वो अधिकार देने में सक्षम है या वो देना नहीं चाहती हैं या उन, उसके पीछे कुछ षड्यंत्र है?
अ, मेरा नाम हरद्वारी लाल नंद है और हम all India Mahapadmananda community educator association से हैं। आज हम आए हैं जो हमारे समाज के लिए, मूल निवासी समाज के लिए इतनी उत्पीड़न हो रहे हैं, जगह जगह हत्याएं हो रही हैं और आज की तरफ जाति सूचक शब्द से यहाँ तक कि कथा जो वाचक है, धर्म नहीं धंधा हो गया है। किसी मूल निवासी को अपमानित करो, सुर्खियों में आओ और अपनी एक प्रचार का माध्यम लगा दिया, जिससे हमारी आत्मग्लानि, हमें आत्म बोध हो रहा है। आज हम आज़ादी को बहत्तर वर्ष के करीब हो चुके हैं। भीमराव अंबेडकर ने हमें एक संविधान लिख के दिया था। तीस साल तक तो हमें पता ही नहीं चला कि संविधान का होता क्या है।
होता क्या है, करना क्या है, हमारे लिए क्या लिखा है?
आज करना, आज हम जब शिक्षा की तरफ जा रहे हैं तो हमको ऐसा लग रहा है कि हम जहाँ से आए थे एक मूल निवासी, हम दोबारा वहीं जा रहे हैं। आज इतने मंत्रालय खोले गए सरकारी, आज सब मल्टीनेशनल कंपनियों को एक ठेका प्रथा कह सकते हो, जिम्मेदार प्रथा कह सकते हो, उसमें चले गए। जैसे किसी अंग्रेज़ों के ज़माने स्टेट बिका करती थी, आज दोबारा उसी तरीके से रूप बदला है, नियम वही है। और जब आरक्षण, जब सरकारी विभाग और जब प्राइवेटीकरण कर दिए गए तो उनमें आरक्षण तो है ही नहीं। जब आरक्षण नहीं है तो हमारा फिर हम जाएँगे कहाँ? पहले आठ घंटे काम था, अब बारह घंटे लेते हैं और ऊपर से टारगेट देते हैं।
अच्छा मुझे मुझे एक बात बताइए, मैं कुछ सामाजिक व्यवस्था के ऊपर चर्चा करना चाह रहा हूँ आप लोगों से। आज से बीस साल तीस साल पहले मैं शादी बारात में जाता था,
सैन समाज सैन समाज सैन समाज।
तो वहाँ पर वहाँ पर जिस समय लड़के की बढ़ोतरी होती है या कहते टीका हुआ करता है, तो मैं देखा करता था वहाँ पर एक अ, कोई पुराना बुजुर्ग व्यक्ति एक टोकरी लेकर घूम रहा है इधर से उधर, थाली उठा रहा है, उसको सब लोग ठाकुर साहब ठाकुर साहब कर रहे हैं और उसको रजाई गिफ्ट कर दी जाती थी, चारपाई गिफ्ट कर दी जाती थी।
हम्म
ये सैन समाज का जो गांव के जो पुराने लोग थे उनका काम था, लेकिन उनको ठाकुर साहब कह के सम्मानित किया जाता था और काम उनसे नौकरों से भी बदतर करा जाता था।
हम्म हम्म हम्म
मैंने स्वयं की आंखों से देखा ये हाल है, क्योंकि मैंने फोटोग्राफी की, मैं फोटोग्राफी करने जाता था तो वहाँ पर ये चीज़ मैंने देखी थी उस समय।
हम्म।
तो उस समय के ठाकुर दिया हुआ नाम, वर्तमान में जो ठाकुर समाज है वो क्या एक्सेप्ट कर रहा है कि ये वही ठाकुर समाज के लोग हैं, या आपको ऐसा लगता है कि वो उस समय आपको चढ़ाने के लिए दिया गया, आपको कहीं ना कहीं संवैधानिक अधिकार ना पता चले या कहीं आप अपने अधिकारों को ना पढ़ लें, तो उस समय आपको ठाकुर की पदवी दी गई जिसको आज तक भी आप, आप लोग अपने साथ उठाकर चल रहे हैं।
देखिए, इसमें दो कारण हो सकते हैं। इतिहास, अगर आप प्राचीन इतिहास में जाएं तो वास्तविक ये राजवंश था और राजवंश होने की खातिर इनके समय और काल के साथ इनका धंधा भी बदल गया और जब धंधा गुलाम बना लिया गया, क्योंकि एक राज्य का राज जब ख़त्म हो जाता है तो उनको विदेशी लोगों ने गुलाम बना लिया और गुलामों का से जो भी काम लिया जाए, जो नाम दिया जाए, वो वो एक तरीके का एक अपमानित शब्द था और आज भी उस अपमानित शब्द को अपनाने, सम्मान का शब्द ले लिया और इनके लिए उस शब्द को दोबारा से उसका परिभाषित कर दिया गया।
जी जी, गुलाम बनाए गए। जी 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 जी
आज आप देख लो जी कि आज हम इतने विकास की दौड़ में दौड़ रहे हैं, उसके बाद भी आज हमारी वही मानसिकता है। आज भी हम जगह जगह घटनाएं आ रही हैं कि किसी शादी में घोड़ी से उतार दिया जाता है और कहीं खाने का में एक साथ खाना खिलाने के लिए बहिष्कार किया जाता है।
जी
इसी तरीके से किसी टाइम में दो तरीके के समाज थे, बहुजन भी दो तरीके के थे, एक अंदर के एक बाहर के हैं।
जी, आज भी है, आज भी है। जी
तो उसी तरीके से आज भी वही परिभाषित हो रहे हैं। एक बाहर के शूद्र थे, एक अंदर के शूद्र थे।
जी
बाहर के शूद्र बाहर के काम करते थे, अंदर के शूद्र अंदर के काम करते थे। आज भी वही व्यवस्था है और व्यवस्था ये कुछ समय के लिए लगा था कि हमें सूर्य का प्रकाश नज़र आ रहा है, मगर जब से ये कंपनियों का दोबारा से इनके प्राइवेटीकरण शुरू हो गया और संपत्तियों का अधिकार दोबारा इन्हें दे दिया गया।
जी। अठा अठारह सौ तीस पच्चीस में महामना ज्योतिराव फूले को लगा कि यार मुझे सम्मान नहीं मिल रहा है, मैं पढ़ा लिखा हूँ तब मुझे सम्मान नहीं मिल रहा है, वो भी सैन समाज से आते थे। तो क्या ऐसी ए, मतलब क्या ऐसी चर्चाएं नहीं हुई हो पाई समाज में कि 200 वर्ष बाद भी उनकी बातों को लोग नहीं पहचान पा रहे, नहीं पढ़ पा रहे?
चर्चा का कारण है कि मीडिया और साहित्यिक और दूरदर्शन, ये एक चर्चा के कारण होते हैं।
जी
तो अब आप देखते हैं कि चर्चा कहाँ से होती है। चर्चा के लिए साहित्य के लिए पैसा चाहिए, पैसे के लिए समय चाहिए, संसाधन चाहिए।
संसाधन चाहिए।
अभी समाज के लिए संसाधन की इतनी अत्यावश्यकता है जब संसाधन ही नहीं है। आज एक छोटी सी अगर किसी को एक चाट मार दिया जाए तो सारे मीडिया और तो सभी लोग उसे घेर लेते हैं और यहाँ कत्ल हो जाए कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ किसी को धी बेटी के अगर अपमानित बलात्कार हो जाए तो उसकी रिपोर्ट नहीं लिखा जाती। तो हमारे पास संसाधन की बहुत कमी है इस समाज के लिए। एक बहुत बड़ा वर्ग है जिसके लिए संसाधन की इतनी कमी है। आज आपको एक बड़ा उदाहरण की तरफ से देंगे। अब आरक्षण के तहत एमपी बनते हैं, एमएलए बनते हैं, क्या वो एमपी एमएलए अपनी विचारधारा को क्या लोकसभा में उठाने में समर्थ हैं?
आरक्षण की समीक्षा की बात चल रही है, उसके बावजूद ये आरक्षण से बने हुए मंत्री चुप बैठे।
नहीं, आरक्षण की समीक्षा किस चीज़ की समीक्षा करोगे? हम कह रहे हैं समीक्षा उस करो कि शिक्षा की समीक्षा करो। शिक्षा किस आधार पर है? आर्थिक रूप से आप समीक्षा करिए कि लोगों की आर्थिक स्थिति क्या है। शारीरिक रूप से आरक्षण करिए कि शारीरिक रूप से कितने सक्षम है। अगर समीक्षा करनी है तो आर्थिक रूप से करिए, मानसिक रूप से समीक्षा करिए, स्वास्थ्य रूप से समीक्षा करिए, तब आपको पता चलेगा कि ये समाज कितना बड़ा पिछड़ा है।
एक बाबा है वो कह रहा है हिंदू राष्ट्र बनाएँगे और बहुजनों को कह रहा है ठटरी बाँध देंगे इनकी। जी बाबा बाबा कह रहा है ठटरी बाँध देंगे इनकी।
देखिए, अरे भाई वो बाँध देगा ठटरी, क्यों नहीं बाँध देगा साहब? आज उसके सारे चैनल है, उस बाबा को बूझो जिसके बोलने की तमीज़ नहीं, बोलने का अक्ल नहीं, और ठटरी का शब्द क्या होता है कि किसी को जान से मार के फूंक देंगे, ये ठटरी का शब्द है। आपको मैं बता दूँगा, इस ठटरी कहने में कुशवाहा समाज की एक हमारी पत्रकार महिला, उस पर केस लग गया। ठटरी समाज कहने से एक लोधी समाज के आदमी को केस लग गया है उस पर। अब बताइए, जो भरे मंच से ठटरी कहता है, ठटरी शब्द ठटरी बांध देंगे और ऊपर से पागल बोलता है, उसके ऊपर कोई केस नहीं हो सकता। तो यही कारण है कि हम में और उनमें अगर हम एक सम्मानित शब्द भी कहते हैं तब भी हमारे ऊपर केस किया जाता है, और वो हमें लगातार अपमानित शब्द कहें तब हमें केस नहीं करते हमारे। इतना ही फर्क है कि हम में और उनमें।
तो प्लॉट व्लॉट कहता है महिला प्लॉट है।
हाँ, अब उसकी नज़र में तो एक महिलाओं को क्या आप कहें, ये आप शब्द उनके लिए हम लोग नहीं कह सकते कि हम महिलाओं को मातृशक्ति समझते हैं, वो महिलाओं को एक सब एक खेती समझते हैं, खेती से अन्न उगाना, अन्न का मतलब है बच्चे पैदा करने की मशीन समझते हैं। ये हमारा दुर्भाग्य है कि ऐसे पाखंडियों को आज इनका देखा जाए, अगर ईडी अगर छापा मारे तो करोड़ों की संपत्ति अनलीगल मिलेगी। तो हम तो कहते हैं कि सरकार से इन बाबाओं पर छापा मारना चाहिए और इनकी संपत्ति देखा चाहिए, रातों रात इन पर संपत्ति कहाँ से आए। ये धर्म नहीं करते, धंधा करते हैं। हम भी धर्म के खिलाफ नहीं है, हम कहते हैं धर्म करो, धंधा मत करो। धर्म सिखाता है समता मूलक समान, समान जीव को एक साथ जीने का अधिकार है, यहाँ तक पेड़ पत्तों को जीने का अधिकार है। तो मगर यहाँ तो ये जीने का अधिकार ही छीनते जा रहे हैं। तो मैं तो ये कहूँगा सरकार से,
क्या क्या 2024 में कुछ नया करने वाले हो? आपको लगता है कि आप अपने हक अधिकार की जो लड़ाई लड़ रहे हैं यहाँ पर, उस लड़ाई को लड़ते हुए सरकार बना पाएँगे?
अब देखिए जी, हम तो इसी इसी लड़ाई, देखो होता क्या है, एक छोटी सी चिंगारी बहुत बड़ा आग का रूप ले लेती है। आज हमारे दिलों में जो आग जल रही है, हम नहीं, हमारी जैसे सम दुखी जाती है, जैसे मूल निवासी, बहुजन समाज, कामगर जाति, प्रजापट जाति, दस्तकार जातियाँ, जिसे आप लोग कहते हैं विश्वकर्मा योजना, इन समाज बोल नहीं रहे, मगर हमारी बीचों बीच एक हमारे आपने छोटी छोटी कमेटियों के द्वारा हमारे प्रचार और प्रसार हो रहा है। हम जगह जगह लोगों को बीच जाते हैं और अपनी बातें रखते हैं। सबसे बड़ा हमें आघात ये हो रहा है कि हमारे आने वाली टाइम में हमें जितनी भी आप मल्टीनेशनल कंपनियों को आप प्राइवेटीकरण करते जा रहे हैं, उसी हमारा बेरोजगार का सबसे बड़ा साधन है। और हमें लगता है कि आने वाले समय में पता ही नहीं चलेगा कि सरकारें गई कहाँ। और आने वाले टाइम में पता है, जैसे पीछे भी क्या हुआ आपने देखा होगा कि पता था कि सरकारें बदलेंगी, यही बदलने के छोटे से कई कारण आने वाले टाइम में सरकारें ही नहीं बदलेंगी, सोच भी बदलेगी।
तो बहुजन समाज के लोग एनडीए से तो कट रहे हैं, क्या इंडिया की तरफ भी जाएंगे?
नहीं, देखिए, अब बहुजन समाज के लोग जरूर जाएंगे। बहुजन समाज एक वर्ग था, वर्ग क्या था कि एक बड़ी मोटी सोची समझी रणनीति होती है। जब जब ये मूल निवासी आगे बढ़ने की कोशिश करे तब तब इनके एक जिसे कहते हैं चलाक और जिसे आप ये कहते हैं धुत लोग इन पार्टियों के अंदर आए और उन्होंने इन पार्टियों पे ही कब्जा कर लिया। और हमें जहाँ थे गुलाम, जिसका उदाहरण मैं कह देना नहीं चाहता, कई ऐसी पार्टियां माननीय कांशीराम की विचारधारा लेके आए, आज उस पार्टी पे कौन बैठा है सबको पता है। आज आप
कांशीराम जी खुद बिठा कर गए थे,
नहीं, कांशीराम तो मायावती जी को माननीय मायावती को जो बिठा के गए थे, और मान्य मान्य माधव जी ने जो जिसे बैठा ला वो सबको सतीश मिश्रा जी बैठे हैं।
तो वही तो बैठी है आज भी। तो, तो महासचिव है, अध्यक्ष थोड़ी है।
और आन नहीं, महासचिव महासचिव ही सब कुछ होता है।
छह सात महासचिव है पार्टी में
नहीं नहीं, महासचिव ही नहीं, वो सब कुछ महासचिव है। हमें तो ये डर है जिस तरह कांशीराम को तमाम पब्लिक से बंद कर दिया गया था, आने वाले टाइम में माननीय मायावती को भी तमाम पब्लिक से काट के रख दिया जाएगा। और उसका उदाहरण है आज कितनी मीटिंग में बाहर निकलती है, क्योंकि मैं उनके साथ में था, माननीय मायावती के साथ में दिल नई दिल्ली में जब माननीय कांशीराम ने चुनाव लड़ा था तो मैं माननीय मायावती जी के साथ में था प्रचार में।
जी।